शिरिमत भागवत महापुराण सकंद चोथा अध्याय चोबिस्वा प्रथु की वंश परंपरा और प्रचेताओं को भगवान रुद्र का उपदेश शिरिमैतरे जी कहते हैं विदुर जी महाराज प्रथु के बाद उनके पुत्र परम यशस्वी विजिताश्व राजा हुए उनका अपने छोटे भाईयों पर बड़ा सने था इसलिए उन्होंने चारों को एक-एक दिशा का अधिकार सौंप दिया राजा विजिताश्व ने हरयक्ष को पूर्व, धूमरकेश को दक्षिन, वक्र को पश्चिम और द्रविड को उत्तर दिशागा राज्ये दिया उन्होंने इंद्र से अंतरध्यान होने की शक्ति प्राप्त की थी इसलिए उन्हें अंतरधान भी कहते थे उनकी पत्नी का नाम शिखंडनी था, उससे उनके तीन सुपुत्र हुए, उनके नाम पावक, पवमान और शुची थे पूर्वकाल में विशिष्ट जी का शाप होने से उपर युक्त नाम के अगनियों ने ही उनके रूप में जन्म लिया था आगे चलकर योग मार्ग से ये फिर अगनी रूप हो गए, अंतरधान के नभस्वती नाम की पत्नी से एक और पुत्र रत्न हविरधान पराप्त हुआ, महराज अंतरधान बड़े उदार पुरुष्टे, जिस समय इंद्र उनके पिता के अश्व में यग्य का घोड़ा हर कर ले गए थे, उन्होंने पता लग जाने पर भी उनका वद्ध नहीं किया था, राजा अंतरधान ने कर लेना, दंड देना, जुर्माना वसूल करना आदी कर्तव्यों को बहुत कठोर, एवं दूसरों के लिए कष्ट दायक समझ कर एक दीर्ग कालीन यग्य में दिक्षि समादी के द्वारा भगवान के दिव्य लोग को प्राप्त किया, विदुर जी, हविर्धान की पत्नी हविर्धानी ने बहिर्षद, गए, शुक्ल, कृष्ण, सत्ते और जित वरत नाम के छे पुत्र पैदा किये, कुरुश्रेष्ट विदुर जी, इनमें हविर्धान के पुत्र महाभाग, बहिर्षद, यग्यादी, कर्मकांड और योगा ब्यास में कुशल थे, उन्होंने प्रजापती का पद प्राप्त किया, उन्होंने एक स्थान के बाद दूसरे स्थान में लगातार इतने यग्य किये, कि सारी भूमी, पूर्व की और अग्र भाग करके फैलाए हुए कुशों से पट गई थी, राजा प्राचीन बहरी ने ब्रह्मा जी के कहने से समुद्र की कन्या, शत्दृती से विवा किया था, स्वर्ग सुंदरी किशोरी शत्दृती सुंदर वस्त्र भूशनों से सजधजकर विवा मंडक में जब भवर देने के लिए घ जाने लगे जैसे शुकी को चाहा था, नव विवायता शत्दृती ने अपने नुपूरों की जनकार से ही दिशा विदिशाओं के देवता, असुर, गंधर्व, मुनी, सिद, मनुष्य और नाग सभी को वश्मे कर लिया था, शत्दृती के गर्ब से प्राचीन भरी के प् तपस्या करने के लिए समुद्र में प्रवेश किया, वहां 10,000 वर्ष तक तपस्या करते हुए उन्होंने तपका फल देने वाले श्री हरी की अराधना की, घर से तपस्या करने के लिए जाते समय, मार्ग में श्री महादेव जी ने उन्हें दर्शन देकर कृपा पूर्व जिस तत्व का उपदेश दिया था, उसी का वे एकागरता पूर्वक ध्यान, जप और पूजन करते रहे। विदुर जी ने पूछा ब्रहमन, मार्ग में प्रचेताओं का श्री महादेव जी के साथ किस परकार समागम हुआ और उन पर प्रसन होकर भगवान शंकर ने उन् मुनी जन्वी सब परकार की असकती छोड़कर उने पाने के लिए उनका निरंतर ध्यान ही किया करते हैं, किन्तु सहज में पाते नहीं। यद्यपी भगवान शंकर आत्मा राम है, उने अपने लिए ना कुछ करना है ना पाना है, तो भी इस लोग स्रिष्टी की रक्षा क लिए वे अपनी घोर रूपा शक्ती के साथ सरवत्र विचरते रहते हैं। शिरी मैत्रे जी ने कहा विदुर जी सादू सभाव प्रचेता गणपिता की आग्या शिरो धारेकर तपस्या में चित लगा पश्चिम की और चल दिये। चलते चलते उन्होंने समुद्र के समान विशाल एक सरोवर देखा। वह माहपूर्शों के चित के समान बड़ा ही स्वच्च था तता उसमें रहने वाले मत्से आदी जल जी भी प्रसन जान पड़ते थे। उसमें नील कमल, लाल कमल, रात में, दिन में और साइकाल में खिलने वाले कमल तता इंदी वर आदी, अन और लताएं थी, उन पर मत्वाले भौरे गूंज रहे थे, उनकी मदूर्ध्वनी से हर्शित हो मानो उन्हें रोमांच हो रहा था, कमल कोश के पराग पुंज, वायू के जंकारों से चारो और उड़ रहे थे, मानो वहां कोई उत्सव हो रहा है, वहां मरदंग, प्रणव आदी बाजों के साथ अनेको दिव्वे राग रागनियों के क्रम से गायन की मदूर्ध्वनी सुनकर उन राज कुमारों को बड़ा अश्चर्य हुआ, इतने में ही उन्होंने देखा कि देवादी देव भगवान शंकर अपने अनुचरों के सहीत उस सरोवर से बाहर आ रह हैं, अनेको गंधर्व उनका सुयशगा रहे हैं, उनका सहसा दर्शन पा प्रचेताओं को बड़ा कोतुहल हुआ और उन्होंने शंकर जी के चर्णों में प्रणाम किया, तब शर्णागत भैहारी धर्म वत्सल भगवान शंकर ने अपने दर्शन से प्रसंद हुए उन धर मुझे मालूम है, इस समय तुम लोगों पर कृपा करने के लिए ही मैंने तुमें इस प्रकार दर्शन दिया है। वह तो मृत्यू के बाद ही सीदे भगवान विश्नु के उस सर्व प्रपंचातीत परमपदगो प्राप्त हो जाता है, जिसे रुद्र के रूप में स्थित मैं तथा अन्य अधिकारिक देवता अपने अधिकार की समाप्ति के बाद प्राप्त करेंगे। जल में और कल्यान कारी स्त्रोत्र सुनाता हूं। इसका तुम लोगशुद्ध भाव से जब करना। श्री मैतरे जी कहते हैं तब नरायन परायन करुनार्द हृदय भगवान शिव ने अपने सामने हाथ जोड़े खड़े हुए। उन राजपुत्रों को यह स्त्रोत्र सुनाया। भगवान रुद्र स्तुती करने लगे। भगवन आपका उतकरष्ट उच्च कोटी के आत्म ज्यानियों के कल्यान के लिए निज अनन्द लाब के लिए है। उससे मेरा भी कल्यान हो। आप सरवदा अपने निर्टिश्य पर्मानंद सुवरूप में ही स्थित रहते हैं। ऐसे सरवात्मक आत्म सुवरूप आपको नमस्कार है। आप ही सूक्ष्म, अनन्द और मुखागनी के द्वारा संपूर्ण लोकों का सहार करने वाले एहंकार के अधिश्टाता, संकर्शन तथा जगत के प्रकष्ट ज्यान के उद्दम स्थान, बुद्धी के अधिश्टाता, प्रद्युमन हैं। आपको नमस्का हैं। पूर्ण होने के कारण आप में वृद्धी और शय नहीं होता, आपको नमस्कार है। आप स्वर्ग और मोक्ष के द्वार तथा निरंतर पवित्र हिर्दय में रहने वाले हैं, आपको नमस्कार है। आप ही सुवर्ण रूप वीरे से युक्त, चातर होत्र कर्म के सा आधन तथा विस्तार करने वाले अगनी देव हैं। आपको नमस्कार है। आप ही अपने गुण शब्द के द्वारा समस्त पदार्थों का ज्यान कराने वाले तथा बाहर भीतर का भेद कराने वाले अकाश हैं। आपको नमस्कार है। आप ही पुरान पूरुषतता सांखे और योग के अधिश्वर भगवान शिरी कृष्ण हैं। आप सब परकार की कामनाओं की पूर्ती के कारण साक्षात मंत्र मूर्ती और महान धर्म स्वरूप हैं। आप ज्यान शक्ती किसी भी परकार कुंठित होने वाली नहीं है। आपको नमस्कार है। आपकी करता, करण और कर्म तीनों शक्तियों के एक मात्र आश्रे हैं। आप ही एहंकार के अधिश्टाता रूद्र हैं। आप ही ज्यान और क्रिया स्वरूप हैं। तथा आप से ही परा, पश्यंती, मध्यमा और वैखरी चार परकार की वानी की अभिव्यक्ति होती है। आपको नमस्कार है। प्रभू हमें आपके दर्शनों की अभिलाशा है। अतय आपके भक्त जन जिसका पूजन करते हैं और जो आपके निज जनों को अत्यंत प्रिये हैं। अपने उस अनूप रूप की आप हमें जहांकी कराईए। आपका वह रूप अपने गुणों से समस्त इंद्रियों को तरिप्त करने वाला है। वह वर्षा कालीन मेग के समान सनिक्द श्याम और संपूर्ण संदर्यों का सार सर्वस्व है। सुन्दर चार विशाल भुजाएं, महा मनोहर मुखारविंद, कमल दल के समान नेत्र, सुन्दर बोहें, सुघण नासिका, मन मोहिनी दंत पंगती, अमोल कपोल युक्त मनोहर मुख मंडल और शोबा शाली समान कर्ण युगल हैं। प्रीती पूर्ण उनमुक्त हासे तिर्ची चितवन, काली काली गुंगराली अलकें, कमल कुसुम की केसर के समान फहराता हुआ पितांबर, जिल मिलाते हुए कुंडल, चम चमाते हुए मुकुट, कंकड, हार, नुपूर और मेखला आदी विचित्र अभूशन तथा शंक, चत्र, गदा, पद्म, वनमाला और कौस्तुब मनी के कारण उसकी अपूर्व शोबा है। उसके सिह के समान स्थल कंदे हैं जिन पर हार, केर और कुंडल आदी की कांती जिल मिलाती रहती है तथा कौस्तुब मनी की कांती से सुशोबित मनोहर ग्रीवा है। उसका श्यामल वक्ष स्थल शिरी वत्स चिन के रूप में लक्ष्मी जी का नित्य निवास होने के कारण कसोर्टी की शोबा को भी मात करता है। उसका त्रिवली सिशोबित पीपल के पत्ते के समान सुडोल उदर श्वास के आने जाने से हिलता हुआ बड़ा ही मनोहर जान पड़ता है। उसमें जो भवर के समान चक्कर आदी ना भी है वह इतनी गहरी है कि उसते उत्पन हुआ यह विश्वत मानों फिर उसी में लीन होना चाहता है। श्यामवर्ण कटी भाग में पितामबर और सुवर्ण की मेखला शोभाय मान हैं। समान और सुंदर चरण, पिंडली, और घुटनों के कारण आपका दिव्वे विग्रह बड़ा ही सुगड जान पड़ता है। आपके चरण कमलों की शोभा शरद रितू के कमल दल की कांती का भी तिरसकार करती है। उसके नकों से जो प्रकाश निकलता है वह जीवों के रिदय अंधकार को ततकाल नश्ट कर देता है। हमें आप कृपा करके भगतों के भैहारी अवं आश्रे स्वरूप उसी रूप का दर्शन कराईए। जगत गुरों हम अज्ञान वृत प्राणियों को अपनी प्राप्ति का मार्ग बतलाने वाले आप ही हमारे गुरु हैं। प्रभों चित्शुद्दी की अभ भी आपको ही पाना चाहता है। तथा विशुद्द आत्म ग्यानियों की गती भी आप ही हैं। इस प्रकार आप सभी देहाधारियों के लिए अत्यंत दुरलब हैं। केवल भक्ति मान पूरुष ही आपको पा सकते हैं। सत पूरुषों के लिए भी दुरलब अनन्य भक्त इसे भगवान को प्रसंद करके जिनकी प्रसंता किसी अन्य साधना से दुसाद्दे है ऐसा कोन होगा जो उनके चर्ण तल के अतिरिक्त और कुछ चाहेगा जो काल अपने उदम्मे उत्सा और प्राक्रम से फड़कती हुई बोहों के इशारे से सारे संसार का सहार कर डालता है वह भी आपके चर्णों की शर्ण में गए हुए प्राणी पर अपना अधिकार नहीं मानता ऐसे भगवान के प्रेमी भक्तों का यदि आदेशन के लिए भी समागम हो जाए तो उसके सामने में स्वर्ग और मोक्ष को कुछ नहीं समझता फिर मृत्यू लोग के तुछ की तो बात ही क्या है प्रभो आपके चरण संपून पाप राशी को हर लेने वाले हैं हम तो केवल यही चाहते हैं कि जिन लोगों ने आपकी कीरती और तीर्थ में आंतरिक और भाये सनान करके मानसिक और शारीरिक दोनों परकार के पापों को धो डाला है तथा जो जीवों आपकी बड़ी क्रपा होगी जिस सादक का चित भकती योग से अनुग्रहित एवं विशुद्ध होकर ना तो भाये विश्यों में भटकता है और ना अज्ञान गुहा रूप प्रकरती में लीन होता है वह अनायास ही आपके स्वरूप का दर्शन पा जाता है जिसमें यह स सारा जगत दिखाई देता है और जो स्वयम संपून जगत में भास रहा है वह अकाश के समान विश्त्रित और परम प्रकाश में भ्रम तत्व आप ही है भगवन आपकी माया अनेक प्रकार से रूप धर्ण करती है इसी के द्वारा आप इस प्रकार जगत की रचना पालन औ पूत्पन होती है आप प्रमात्मा पर वें अपना प्रभाव डालने में असमर्थ होती है आपको तो हम परम सवतंत्र ही समझते हैं आपका सवरूप पंच भूत इंद्रिये और अंत्य करण में प्रेरक रूप से उपलक्षित होता है जो कर्म योगी पुरुष सिध्धी प्राप्ति करने के लिए तरह तरह के कर्मों द्वारा आपके इस सगुन सकार्स रूप का श्रद्धा पूर्वक भली भांती पूजन करते हैं वे ही वेद और शास्त्रों के सच्चे मर्मग्य हैं प्रभो आप ही अदित्य आदि पुरुष हैं स्रिष्टी के पूर्व सहंकार, अकाश, वायू, अगनी, जल, पृत्वी, देवता, रिशी और समस्त प्राणियों से युक्त इस जगत की उत्पत्ति होती हैं फिर आप अपनी ही माया शक्ति से रचे हुए इन जरायुज, अंडज, स्वेदज और उद्विज भेद से चार परकार के शरीरों में अंश रूप से प्रवेश कर जाते हैं और जिस परकार मदू मख्या अपने से ही उत्पन किये हुए मदू का अस्वादन करती हैं उसी परकार वह आपका अंश उन शरीरों में रहकर इंद्रियों के द्वारा इन तुछ विश्यों को भोगता है आपके उस अंश को ही पुर सहे वेग से प्रित्वी आदी भूतों को अन्ने भूतों से विचलित कराकर समस्त लोकों का सहार कर देते हैं जैसे वायू अपने असहिनिये एवं प्रचंड जोंकों से मेगों के द्वारा ही मेगों को तितर बितर करके नश्ट कर डालती है भगवन यह मोह गरस्त जीव प भूक से जीब लप लपाता हुआ सर्प जैसे चूहे को चट कर जाता है उसी प्रकार आप अपने काल सरूप से उसे सहसा लील जाते हैं आपकी अवहेलना करने के कारण आपकी आयू को व्यर्थ मानने वाला ऐसा कौन विद्वान होगा जो आपके चरण कमलों को बिसारेग इसकी पूजा तो काल की अशंका से ही हमारे पिता ब्रह्माजी और स्वैंभूव आदी चोदा मनुओं ने भी बिना कोई विचार किये केवल शद्धा से ही की थी ब्रह्मन इस परकार सारा जगत रुद्र रूप काल के भै से व्याकुल है अतय परमात्मन इस तत्व को जा लगा कर मेरे कहे हुए इस स्त्रोत का जप करते रहो भगवान तुमारा मंगल करेंगे तुम लोग अपने अंतय करण में स्थित उन सर्व भूता अंतरयामी परमात्मा श्री हरी का ही बार बार सत्वन और चिंतन करते हुए पूजन करो मैंने तुमें यह योगा देश नाम का स्त्रोत्र सुनाया है तुम लोग इसे मन से धारन कर मुनी वरत का आच्रन करते हुए इसका एकागरता से आदर पूर्वक अभ्यास करो यह स्त्रोत्र पूर्व काल में जगत विस्तार के इच्छुक प्रजा पतियों के पती भगवान ब्रह्मा जी ने प्रजा उत्पन क करके अनेक प्रकार की प्रजा उत्पन की थी अब भी जो भगवत प्रायन पुरुष इसका एकागर चित से नित्य प्रती जप करेगा उसका शीगर ही कल्यान हो जाएगा इस लोक में सब प्रकार के कल्यान साधनों में मोक्षदायक ज्यान ही सबसे श्रेष्ट है ज्यान नोक पर चड़ा हुआ पुरुष अनायास ही इस दुस्तर संसार सागर को पार कर लेता है। पुरुष अनायास ही इसे जो कुछ चाहेगा प्राप्त कर लेगा। अध्याय 24 वा समाप्त प्टूप चाहे चाहे जो को पुरुष अनायास है। झाल झाल